तो यार आज मैं आपको laptop बताऊंगा अगर आप इंजिनिंग करते हो आपके लिए मैं laptop बताने वाला हूँ अगर आपका विल्टे 50,000 है आपके लिए best deal होने वाली है अब भी बात करते हैं number 4 की नमबर 4 की बात करते हैं लेकिन नमबर 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता दिना चाहते हूं मैं जितने भी आपको laptop बताऊंगा वो सभी सबसे पहले भी अगर आप student हो अगर आप engineering student हो, architecture हो उसके बात भी अगर आपको business के रिलेटर चाहिए प्लस भी अगर आपको traveling के लेटर चाहिए, मतलब 2021 में जो laptop आपको best deal मिल रहे हैं मैं वो ही laptop आपको बताने वाला हूं, तो बात करते हैं सीधा नमबर 4 की नमबर 4 की बात करूँ, नमबर 4 पर यार मैंने रखता है, am my notebook horizon को तो सबसे पहले मैं आपको बता दू, ये laptop आपको 51,000 के budget में देखने को मिल जाता है, ऐसा बिलकुल भी नहीं हो सकता है, मैं इस budget range में इस laptop को ना रखूँ, because इसके दो reason देखने को मिलते हैं, कि आपको build quality and उसके साथ स्पैसिफिकेशन बहुत अगरे मिल जाते हैं, एक इस RAM मिल जाती है, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, ग्राफिक कार्ड की बात करो, आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है, उपरेनी चेस्टें की बात करू, आपको Windows 10 देखने को मिल जाती है, प्लस बैटरी की बात करू, आपको 10 hours का battery backup provided कर देता है, प्राइस की बात करू, आपको 51,000 के बज़र में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाएगा, तो यहर में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दी है, MI Notebook Horizon के, अभी बात करते है कि ये laptop लोगों को लेना जाए, तो मैंने आपको पहले ही repeat कर दिया, अगर आप traveling videos करते हो, अगर आपने वीडियो पढ़ाते हो, उसके बाद अगर आप online classes लगाते हो, offline classes लगाते हो, प्लस अगर आपने gaming व्यारा भी करनी है, आपको इस laptop पे कर सोगोगे, आपको कोई भी problem नहीं आने वाली, प्लस इसके साथ आपको HD web camera भी free देखनी को मिल जाता है, अभी बात करते है, इसके minus point की, इसके minus point की बात करो, आपको 8GB RAM तो मिल जाती है, लेकिन आपको अपकरेट करने का मतलब option नहीं मिलता, 12GB तक भी नहीं देखने को मिलता, अगर वो चीज़ मिलती है, तो भाई, मैस laptop को number 2 पर या number 1 पर ही रखता, because specification के according, build quality के according, प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है, कि आपको typing जादा करने ही पड़ती है, data interest बगारा करते हो, आपके लिए भी perfect deal होने वाला है, तो आप जा सकते हो, MI notebook origin के और, आप देख लेना, बस आप इस चीज़ को ध्यान भी रखना है, कि आपको 8GB RAM मिल जाती है, लेकिन आपको अपकरेट करने का option नहीं मिलता, आगे बात करते है अब ही number 3 की, number 3 की बात करें, number 3 पर यार मैंने रखा है Acer Aspire 5 को, तो सबसे पहले बई, मैं आपको कहा देना चाता हूँ, अगर आपका प्यड़ 50,000 से भी कम है, तो आप इस laptop के और जा सकते हो, ये laptop आपको 45,000 से लेके, आपको 50,000 के बज़र तक देखने को मिल जाता है, लाइक इसका बज़र कम भी देखने को मिल जाता है, कई बार, हमेशा नहीं होता, लेकिन मैंने link पर वाइड किया, आप चाहूर कालना, अगर आपको सही प्राइज में मिल जाता है, तो आप इस क्या जा सकते हो, laptop पूरा loaded मिल जाता है, बात कर लेते है, मैं इस specification की थोड़ आपको i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाता है, expendable करने का option मिलता है, आप 16GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 5$ GB SSD देखने को मिल जाती है, graphic card की बातों को Nvidia G4 MX350 देखने को मिल जाता है, वो भी 2GB के साथ आता है देखने को, ठीक है, operating system की बातों को Windows 10 मिल जाता है, ब अगर आपने gaming करनी है, video acting करना जाते हो, 4K विगारा भी अगर ट्राइ करना है, आप कर सकते हो, बस आपने इतने द्यान में रखना है, कि आपने जो RAM में उसको upgrade कर लेना, अगर आपको 8GB देखने को मिलती है, आपने 16GB तक चल जाना, minimum 16GB तक आपने चल जाना, आपको जो software अगरा है, वो बहुत easy चलेगा, कोई भी problem issue आपको नहीं आने वाला, अभी आगे बात करते है, number 2 की, तो अभी बात करते है, number 2 की, लेकिन बात करने से पहले मैं आपको बता देना है, number 2 and number 1, मैंने दोनों को combine कर दे, because दोनों ही, एक ही brand से आपको देखने को मिलते है, मैं ब pair 7, लेकिन अगर आपको gaming design से फ़र्क नहीं पड़ता, तो इस से नीट्रो 5 आपके लिए perfect deal हो सकते, अगर आपने gaming करनी है, उसके बाद अगर आपने video acting करनी है, traveling के लिए चाहिए, अगर आपको कोई भी heavy software use करना है, video acting करना जाते हो, फूर के भी गहलार, try करना जाते हो, आ डिस्पली की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, processor की बातों को i5 9th generation के साथ मिलेगा, storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, प्लस आप पगरेट कर सकते है, 32 GB तक प्लस आपको 5 GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 16504 GB मिल जाती है, प्रेटी जिस्ट मिल जाती है, तो यहार main specification में आपको बता दिये, Acer Ispire 7 के, अभी बात करते है, Acer Nitro 5 की, तो display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की iPass panel display, जो की 16 refresh rate के साथ देखने को मिल जाती है, प्रोसासर की बातों को AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाती है, storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, hours का battery backup provide कर देते है, price की बात करूँ, इसका price आपको 57,000 के बदर में देखने को मिल जाएगा, तो यहर main specification में आपको दोनों ही laptops के बता दिये, तो plus मैं आपको कहा देना चाता हूँ, जो Acer Nitro 5 है, Acer Ispire 7 है, इनका price increase हो जाता, 50,000 से अपर चल जाते है, लेकिन भी अगर आप extra pay कर सकते हो, आपके लिए बहुत अगड़े होने वाले है, मैं आपको recommend करना चाता हूँ, अगर आपका बिदे 50,000 है, 50,000 के अपर भी अगर आप जा सकते हो, थोड़ा से extra pay कर सकते हो, तो इससे Nitro 5, आप उसके आप जा सकते हो, long time period अगर आपने use करना, कोई heavy software use करना, food के म मतलो, कोई भी loaded file पर काम वगरा भी करना है, आपके लिए perfect deal हो सकता है, end अगर आपका बिदे 50,000 से भी कम है, तो इससर इस pair 5 आपके लिए best deal हो सकती है, तो मैंने यार आपको बता दिया, जो भी आप इन में से लेना जाते हो, आप ले सकते हो, सभी के buying link मैंने description box में दिये ह प्लिस अगर आपका बिदे 40,000, 30,000 है, अगर आपका बिदे 20,000 तक भी है, मैंने उनकी भी वीडियो किया मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाए कि कोई भी आपकी categories है, पढ़ते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, student ओ, office पर के लिए चाहिए, gaming करने है, programming करने है, coding करने है, आपकी रेक्टरो, जा कोई भी आपने कोई भी रोड़िट फाइल पर काम करना, आप सभी के लिए मैने पहले ही वीडियो की हुए है, तो यार अभी मेरी वीडियो, यही पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी बेच्च लगी यार वीडियो को लाइक करताना, कमेंट करत दोस्तों को बेदना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना, उनको भी कहताना, विचान को करते सब्सक्राइब, भी पूरते लाइक, एंड इंस्ताग्राम पर कले फॉलो, लिंक अपकर आए यार आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जागा असको चारू, क आपकर आपके पस लाइक, यार असक्रिक राइक, चुछ्सक्रिक्ती को चार आपको चा आपको डिस्क्रिनग में फविए कुछ्सक्रितों को कनो च newग्स को कि मत्यार समय उत nut़ Zum